आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है निम्नलिखित के श्वसन गुणांक लिखिए। पहला विकल्प है अंकुरित बीज, दूसरा है अंकुरित तिलहन, तीसरा है अंकुरित दलहनी बीज और चौथा है नागफनी का प्रकाश में। तो दोस्तों बात करें अगर श्वसन गुणांक की, ठीक है, तो दोस्तों श्वसन गुणांक को रेस्पिरेटरी कीटोनेंट कहा जाता है और इसे आरक्यू से भी प्रदर्शित करते हैं। और यह होता क्या है तो दोस्तों श्वसनी क्रियाधार के ऑक्सीकरण में प्रयुक्त, ठीक है, मुक्त क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है और प्रयुक्त ऑक्सीजन होती है, इसके अनुपात को क्या कहा जाता है, श्वसन गुणांक कहा जाता है। और श्वसन गुणांक का जो मान होता है, ठीक है, यह किस पर निर्भर करता है, श्वसनी पदार्थ पर, ठीक है। तो दोस्तों अगर बात करें पहले की, यानी कि अंकुरित बीज का श्वसन गुणांक, दोस्तों अंकुरित बीज में जो गेहूं होता है इसका श्वसन गुणांक कितना होता है, एक, क्योंकि इसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। दूसरा बात करें अगर अंकुरित तिलहन की, ठीक है, तो दोस्तों तो दोस्तों अंकुरित तिलहन में क्या होता है, वसा का ऑक्सीकरण होता है और वसा का जो श्वसन गुणांक होता है वह एक से कम होता है। ठीक, बात करते हैं तीसरा, तीसरा क्या है, अंकुरित दलहनी बीज, ठीक है। तो दोस्तों अंकुरित दाल में क्या होता है, जो श्वसनी पदार्थ क्या होता है, प्रोटीन होता है, ठीक है, और प्रोटीन का जो श्वसन गुणांक होता है यह भी क्या होता है, एक से कम, यानी कि लगभग जीरो दशमलव आठ से जीरो दशमलव सात, ठीक। और चौथा और आखिरी क्या है, नागफनी का प्रकाश में, ठीक है, नाग फनी का प्रकाश में श्वसन गुणांक। तो दोस्तों नागफनी श्वसन गुणांक कितना होता है प्रकाश में, वो होता है एक से अधिक, ठीक है, लगभग एक दशमलव तीन तीन। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि यह उत्तर आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।